बहुत सो लिए, अब जाग जाओ, आवाज उठाओ अगर जिंदा हो तुम। नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindusthan. मैं हूं आपके साथ मनीषा। बात करूंगी आज मैं यूपी इलेक्शन के रिजल्ट्स के बारे में और द कश्मीर फाईल्स के बारे में। बहुत सो लिए, अब आप जाग जाओ। यूपी इलेक्शन हो चुके हैं और चारों ओर जश्न का माहौल है। मनाना भी चाहिए, लेकिन दोस्तों जोश में होश खोने का समय नहीं, बल्कि सदियों की चिर निद्रा से जागने का समय है। यूपी इलेक्शन का विश्लेषण करें तो सरकार ने जिस तबके के लिए बहुत काम किया बिना पक्षपात के, उन्होंने सरकार को वोट नहीं किया। किंतु एक अच्छा परिवर्तन देखने को मिला कि जनता जागरूक हो चुकी है और जनता के बड़े वर्ग ने बरसाती मेंढकों और गिरगिट जैसे रंग बदलने वाले समाज को जातिगत और परिवारवाद के आधार पर बांटने वाले नेताओं और उनकी राजनीति को सिरे से नकार दिया। वो नेता जो वोट के दम पर नोट छापते थे, बनाते थे और हिंदुस्तान की सबसे बड़ी आबादी को ठेंगा दिखाते थे, उन नेताओं को जनता ने आईना दिखा दिया। किंतु जनता और सरकार दोनों के लिए ही ये चैन से सोने का समय नहीं, बल्कि जागकर मुस्तैदी से काम करने का समय है। जागिए कि आपकी और राष्ट्र की अस्मिता का प्रश्न है। देश और समाज को मजबूती देने का वक्त है और अप्रासंगिक हो चुके स्वार्थी नेताओं को दरकिनार करने का वक्त है। वो नेता जिन्होंने अपने स्वार्थ के लिए देश और आम जनता के लिए न केवल अनेकों समस्याएं पैदा की, बल्कि आम जनता का संहार भी किया। कितनी दुर्भाग्यजनक स्थिति है हमारे देश और समाज की कि हमें वर्षों तक अपने ही देश में अपने लोगों पर होने वाले जुल्म दिखाई ही नहीं दिए, न दिखाई दिए न सुनाई दिए। खुले आम वहशीपन जो हुआ हमारे लोगों के साथ उस समय के और आज के तथाकथित बुद्धिजीवियों और सत्ता पर आसीन लोगों को न सुनाई दिए न दिखाई दिए। गूंगे बहरे लोगों की सरकार, गूंगे बहरे रंगीन चश्मा चढ़ाए बुद्धिजीवी वर्ग। कितनी शर्मनाक स्थिति है कि एक फिल्म के माध्यम से अपने लोगों का दुख हमें पता चल रहा है। जरा कल्पना कीजिए कि भाई को भाई का दुख नहीं दिखाई दिया, हमें अपने लोगों का दुख नहीं दिखाई दिया। एक भाई जो परेशान हो तो क्या एक घर में उसे अपनी परेशानी बताने के लिए किसी फिल्म की जरूरत पड़ती है, किसी नाटक की जरूरत पड़ती है, किसी बाहर वाले की जरूरत पड़ती है कि कोई बाहर वाला हमारे लिए आवाज उठाएगा तो हमारे घर के लोगों को हमारी समस्याएं पता चलेंगी, हमारे दुख पता चलेंगे। एक ही घर में रह रहे हो लोग और एक गुंडा आकर, मवाली आकर, एक अपराधी आकर दूसरे भाई के साथ कुछ कर जाए, उसे मार डाले, तो क्या ये दूसरे भाई को दिखाई नहीं देगा? क्या दूसरा भाई उसके लिए कुछ नहीं करेगा? बहुत ही पथेटिक, क्रूअल सिचुएशन है ये।
एक दर्शक की प्रतिक्रिया मुझे बड़ी अच्छी लगी, जिसने बिल्कुल सही कहा, इसे मूवी मत कहिए, इसे मूवी कहना बंद करिए क्योंकि ये सच्चाई है। और साथ में मैं सैल्यूट करती हूँ विवेक अग्निहोत्री जी और उनकी टीम को, जिन्होंने इतने समय के बाद ही सही, आज 2022 में ही सही, जिन्होंने कलयुग में संजय बनकर अपनी दिव्य दृष्टि से कलयुग के धृतराष्ट्रों को कश्मीर का सच दिखाया, जहां खुलेआम जेनोसाइड किया गया और सारे के सारे सो कॉल्ड पावरफुल लीडर्स मुंह में दही जमाए बैठे रहे। मेरी बोली थोड़ी सी हार्श लग सकती है, लेकिन जब दिल में दर्द हो तो ऐसे ही शब्द निकलते हैं। जब किसी अपने के साथ कुछ होता है तो ऐसे ही शब्द निकलेंगे। सहना ही पड़ेगा अब तो ये सबको। आज सभी ये समझ लें, न केवल सरकारों को बल्कि जनता को भी जागे रहना होगा और अपने अस्तित्व और सम्मान के लिए सो कॉल्ड सिक you liars, बीमार मानसिकता वाले बुद्धिजीवियों के खिलाफ मोर्चा खोलना होगा, ताकि भविष्य में ऐसा कभी हम में से किसी के साथ भी ऐसा ना हो। जागना होगा, उन जयचंदों को पहचानना होगा और इससे पहले कि कोई गौरी आकर किसी पृथ्वीराज चौहान का संहार करे, हमें उन जयचंदों का भी संहार करना होगा। देश में भाईचारा और अमन चैन होना चाहिए। भारत की विशेषता है यूनिटी इन डाइवर्सिटी, लेकिन भाईचारे का अर्थ कतई ये नहीं है कि कोई आलू आपको चारा समझकर खा जाए। बुद्ध होने से पहले युद्ध जरूरी है। इससे पहले कि कोई आलू आपको चारा समझकर खा जाए, जागिए, अपनी अस्मिता, अपनी अहमियत, अपनी ताकत को पहचानिए। समझिए कि बुद्ध होने से पहले युद्ध जरूरी है, अर्थात शांति की स्थापना के लिए शक्तिशाली होना जरूरी है। कायर और जिनका जमीर और इंसानियत सोई हो, उनको शांति की उम्मीद कभी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि शांति कभी उधार में नहीं मिलती। भिखारियों को मिलती है तो सिर्फ भीख, शांति नहीं, सौभाग्य नहीं। बनिए कर्मयोगी और कर्मठ, योगी जी और मोदी जी की तरह, और अपनी आवाज उठाते रहिए। आवाज उठाओ अगर जिंदा हो तुम। और भविष्य में ऐसी कोई मूवी बनाने की जरूरत ना पड़े कि अपने लोगों की आवाज सुनने के लिए हमें कोई मूवी बनाने की जरूरत पड़े, हमें थिएटर में जाके देखना पड़े अपने लोगों का दुख। समझिए, अपनी संवेदनशीलता को जगाइए, अपनी ताकत को जगाइए और अपनी आवाज को उठाइए।
पढ़िए गीता और अपने कर्तव्य को निभाइए, आवाज को उठाइए अन्याय के खिलाफ, नहीं तो क्या होगा, आपका अंत भी भीष्म और कर्ण की तरह से हो जाएगा, जो कितने महान थे लेकिन अन्याय के साथ खड़े थे, आवाज नहीं उठाई अन्याय के खिलाफ उन्होंने। आवाज उठाइए अगर जिंदा हो तुम। सुनते रहिए Radio Hindusthan.